हेलो साथियों, कैसे हैं आप सब? मैं विवेक आप सबका Abhishek एंड vivek classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर वेलकम करता हूं। हम लोग पढ़ रहे थे world geography. world geography में हमने सबसे पहले पढ़ा था वायुमंडल क्या होता है, वायुमंडल की परतें कितनी होती हैं और इसके बारे में समझा था। उसी कड़ी में आज हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं वायुमंडलीय दाब की पेटियां। कितनी वायुमंडलीय दाब की पेटियां होती हैं, कैसे कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में बनते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग बहुत डिटेल में समझने वाले हैं। तो फटाफट से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो जो लोग भी चैनल पर नए होंगे प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब लाइक कर लीजिएगा। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये मान लीजिए पूरा आपका क्या है, ये पूरी पृथ्वी हमारी है। पूरी पृथ्वी को जो जो रेखा दो बराबर भागवत रेखा, ये जीरो डिग्री रेखा या इक्वेटर, क्योंकि दो अर्थ पूरी पृथ्वी को दो इक्वल पार्ट में बांट रही है, इसीलिए क्या बोलते हैं इक्वेटर, या इसे बोलते हैं भूमध्य रेखा क्योंकि भूमि के मध्य से जा रही है, या फिर इसे हम लोग क्या बोलते हैं विषुवत रेखा। क्या बोलते हैं? विषुवत रेखा। देखिए जो सूर्य होता है ना, बेसिकली इसके ऊपर साढ़े तेईस डिग्री पर आपका क्या होता है कर्क रेखा, इसके साढ़े तेईस डिग्री नीचे क्या होता है मकर रेखा। तो सूर्य बेसिकली इन्हीं तीन रेखाओं के बीचों बीच में चमकता है। यहाँ पर सूर्य लगभग आपका 22 दिसंबर को होता है, यहाँ पर आपका होता है 22 मार्च या 21 मार्च तक बोल सकते हैं, और यहाँ पर 21 जून। तो सूर्य तीन रेखाओं के बीच में ही चमकता है। तो देखो सबसे ज्यादा गर्मी कहाँ पर होगी, ये बीचों बीच में यानी इक्वेटर पर सबसे ज्यादा क्या पाई जाती है गर्मी। और गर्म जो हवाएं होती है वो हल्की होकर ऊपर उठ जाती है। जो गर्म हवाएं होती हैं वो हल्की होती हैं और वो हल्की होकर ऊपर उठने लगती है। तो सूर्य बेसिकली यहाँ पर होता है इक्वेटर यानी विषुवत रेखा पर। तो देखो इसके पास में ये आपका 10 डिग्री ऊपर नॉर्थ में और 10 डिग्री नीचे, 10 डिग्री ऊपर और 10 डिग्री नीचे। देखो यहाँ पर पाया जाएगा सूर्य। क्या होगा सूर्य पर क्या होता है सूर्य चमकता रहता है। तो सूर्य की गर्मी के कारण यहाँ की जो हवाएं होती है ना वो होती है हल्की हो जाती है, और हल्की हवाएं ऊपर उठ जाती हैं, जिस कारण यहाँ का क्षेत्र हो जाता है lowpressure, यानी यहाँ वायुदाब कैसा हो जाता है निम्न। इसीलिए इसे क्या बोलते हैं विषुवत रेखीय निम्न वायुदाब की पेटी, या इंग्लिश में क्या बोलते हैं equi equatorial low pressure belt. अब देखिए यहाँ की हवाएं ऊपर उठी हैं तो कहीं ना कहीं तो जाकर गिरेंगी। तो यहाँ की हवाएं जो ऊपर उठ गई थी वो जाकर ऊपर गिरती 30 से 35 डिग्री पर। तो ये आपका 30 से 35 डिग्री ऊपर हो गया उत्तरी गोलार्ध में, और ये आपका 30 से 35 डिग्री क्या हो गया दक्षिणी गोलार्ध में। तो ये जो हवाएं ऊपर उठी थी यहाँ से वो जाकर गिरती कहाँ है 30 से 35 डिग्री, ये 30 से 35 डिग्री, ये क्या हो जाएगा आपका 30 से 35 डिग्री। तो यहाँ पर जब हवाएं गिरेंगी तो गिरेंगी तो बताओ यहाँ pressure कैसा हो जाएगा हाई, क्योंकि दो हवाएं आपस में एकदम गिर जाएंगी। तो कोई चीज अगर दो तीन बार कहीं एक ही जगह पर आप गिर जाओ तो वहां का pressure क्या हो जाएगा हाई हो जाएगा। कोई दो चीज चीज चार चीजें गिरा दो नीचे जमीन पर तो वहां का pressure बढ़ जाएगा कि नहीं बढ़ जाएगा। तो यानी यहाँ पर आपका हो जाएगा हाई pressure. क्या हो जाएगा हाई pressure. यहाँ पर क्या हो जाएगा हाई pressure. अब देखिए इसे बेसिकली हम लोग बोलते हैं उपोष्ण। क्या बोलते हैं उपोष्ण।
सब ट्रॉपिकल, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? सब ट्रॉपिकल, उपोष्ण। अब देखिए यहीं पर एक घटना हो गई थी, ऐसा माना जाता है, पता नहीं एक इवेंट है कि कहाँ तक सच है कहाँ तक झूठ है, इस चीज़ के बारे में भी बता, लेकिन इसके लिए एक फेमस घटना क्या है, यहीं पर क्या हो रहा था, पहले एक आदमी, पहले देखो पहले जहाज नहीं होती थी, पहले नावें होती थी, नावें छोटी छोटी नावें, उसमें से भर कर ही सामानों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाता था। तो बोला ऐसा माना जाता कि एक ट्रेडर्स था, व्यापारी, जो अपने कई सारे घोड़ों को लेकर जा रहा था, तो घोड़ों को लेकर जा रहा था, यहाँ से जब यहाँ पर जा रहा था ऐसे तो कोई दिक्कत नहीं थी, जैसे जैसे वो यहाँ पर पहुंचा तो pressure बहुत हाई हो गया, pressure क्या हो गया, हाई हो गया, और फिर उसने अपने सारे घोड़े समुद्र में ही फेंक दिए। ये क्यों? क्योंकि उसकी नाव हिलने डुलने लगी थी, वो मरना मर जाता कहीं, तो इसलिए वहाँ उसने अपने सारे घोड़ों को उठाकर नीचे उसी समुद्र में फेंक दिया। तभी से इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अस्वच्छ भी बोलते हैं। उपोष्ण, उपोष्ण उच्च वायुदाब की पेटी को हम लोग क्या बोलते हैं, अस्वच्छ भी बोलते हैं, नहीं horse latitude, इसी वजह से बोला जाता है, बस और कोई खास बात नहीं है। तो जो उपोष्ण उच्च वायुदाब की पेटी होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, अस्वच्छ भी बोलते हैं। ये कहाँ पाई जाती है, तीस से पैंतीस डिग्री उत्तर में और तीस से पैंतीस डिग्री दक्षिण, दक्षिणी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में तीस से पैंतीस डिग्री पर और दक्षिणी गोलार्ध में तीस से पैंतीस डिग्री पर। तो फिर से बोलिए, ये आपका lowpressure बनने का, विषुवत रेखा में lowpressure होने का क्या कारण है, अत्यधिक गर्मी, सूर्य की अत्यधिक गर्मी। तीस से पैंतीस डिग्री पर जो आपका अस्वच्छ होता है वहां पर highpressure बनने का क्या कारण है, हवाओं का नीचे गिरना, हवाओं का नीचे गिरना। अब देखिए ये आपका क्या है, ध्रुव, ये आपका क्या है, ध्रुव। अब बताओ ध्रुव पर ठंडी होती है कि गर्मी? बहुत ज्यादा ठंडी होती है, तो ठंडी हवाएं भारी होती हैं, तो भारी होने की वजह से यहाँ पर क्या रहने वाला, highpressure. यहाँ पर क्या रहेगा, highpressure. इसे क्या बोलेंगे, ध्रुवीय उच्च दाब की पेटी। ध्रुव है दोनों तो क्या बोलेंगे, ध्रुवीय उच्च दाब की पेटी, ध्रुवीय उच्च दाब की पेटी। हवाएं कहाँ चलती हैं, उच्च दाब से निम्न दाब की ओर, तो हवाएं नीचे की ओर आएंगी, इधर ऊपर उच्च दाब तो नीचे की ओर आएंगी, यहाँ पर उच्च दाब है, यहाँ पर भी highpressure, तो हवाएं ऊपर जाएंगी, जाएंगी कि नहीं जाएंगी, तो यहाँ से हवाएं ऊपर जाएंगी ऐसे ऐसे करके, और यहाँ से भी उच्च दाब है, हवाएं नीचे की ओर आएंगी। तो देखो ये हवाएं ऊपर जा रही, नीचे आएंगी तो कहीं ना कहीं तो टकराएंगी एक दूसरे से, तो ये टकराती हैं साठ से पैंसठ डिग्री के बीच। कहाँ टकराती हैं, तो ये टकराएंगी आपकी साठ से पैंसठ डिग्री के बीचों बीच में। तो ये आपका साठ से पैंसठ डिग्री और ये आपका हो जाएगा साठ से पैंसठ डिग्री के बीच में, साठ से पैंसठ। अब देखो ये हवाएं जब आपस में टकरा के ऊपर उठ जाएंगी, दो हवाएं ऐसे आई टकराई और ऊपर उठ गई, तो बताओ टकराने के बाद जब हवाएं ऊपर उठ गई तो वहां क्षेत्र कैसा हो जाएगा, lowpressure, यानी यहाँ आपका हो जाएगा निम्न वायुदाब। क्या हो जाएगा, निम्न वायुदाब, यानी pressure कैसा रहने वाला है, लो। अब इसे देखो ये ध्रुवीय है तो ध्रुव उसके थोड़ा आगे, इसीलिए इसे बोलते हैं उपध्रुवीय। इसे क्या बोलते हैं हम लोग, उपध्रुवीय, इसे बोलते हैं हम लोग उपध्रुवीय। तो इसे कैसे पढ़ेंगे हम लोग, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब की पेटी, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब की पेटी, यानी इसे हम देखो ध्रुव को क्या बोलते हैं, पोल, और इसे बोलेंगे सब पोल। क्या बोलेंगे, sub pole low pressure belt, sub pole low pressure belt. फिर से बोलिए कि आपका जो विषुवत रेखा है वहां पर निम्न वायुदाब बनने का कारण क्या होता है, सूर्य की अत्यधिक गर्मी।
तो और ये हवाएं जब जा करके यहाँ से गिरती हैं, कहाँ पर? 30 से 35 डिग्री पर गिरती हैं। तो 30 से 35 डिग्री पर उच्च दाब बनने का कारण हवाओं का गिरना, हवाओं का गिरना। उसके बाद में अब बताना है आपको जो कि ध्रुव जो होते हैं, जो पोल होते हैं, वहां पर उच्च वायु दाब का कारण क्या होता है? अत्यधिक ठंड। अत्यधिक ठंड पड़ने का ही कारण होता है कि जो आपका ध्रुव होते हैं वहां पर उच्च वायु दाब बनता है और हवाएं उच्च दाब से निम्न दाब की ओर जाएंगी। तो जो उपध्रुवीय होता है वहां lowpressure होने का कारण क्या होता है? lowpressure होने का मेन कारण है कि हवाएं, कि वहां पर दो हवाएं आपस में टकराती हैं, दो हवाएं आपस में टकराने वाली हैं, ठीक। तो एक बार क्या करिए आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम आगे समझते हैं। चलिए इसको हम लोग मिटा देते हैं, एक बार इसको फिर से समझिए। देखिए दोस्त, ये याद करने वाली चीज है, आप जब तक इसको अच्छे से नहीं समझेंगे ना तब तक आपको याद नहीं होने वाला। एक बार फिर से हम समझते हैं। ये आपकी क्या है? जीरो डिग्री रेखा, या इसे हम बोलते हैं विषुवत रेखा। क्या बोलते हैं? विषुवत रेखा। सूर्य यहीं पर चमकता है, तो इसके पांच डिग्री ऊपर। अब देखिए अगर आपने मैप में एक डिग्री बनाना तो एक डिग्री यानी जो दो डिग्रियां होती है, जैसे एक डिग्री दो डिग्री, तो इनके बीच की दूरी होती है 111 किलोमीटर। कितनी होती है? 111 किलोमीटर। तो इसके पांच डिग्री ऊपर और पांच डिग्री नीचे वाला जो क्षेत्र होता है उसे बोलते हैं डोल, doldrum. क्या बोलते हैं? Doldrum. पांच डिग्री का मतलब कितना हो जाएगा? 555 किलोमीटर। यानी 555 किलोमीटर ऊपर, 555 किलोमीटर नीचे का नीचे वाला जो क्षेत्र होगा वो एकदम शांत होगा, और एकदम शांत क्षेत्र को क्या बोलते हैं? Doldrum. क्या बोला जाता है? Doldrum. तो ऊपर आप देखो ये आपका 10 डिग्री नॉर्थ और ये 10 डिग्री साउथ, 10 डिग्री नॉर्थ, यहाँ पर pressure कैसा रहता है? lowpressure. इसे बोलते हैं विषुवत रेखीय निम्न वायुदाब की पेटी। अब देखो ये हवाएं यहाँ पर टकराने के बाद ऊपर उठ जाती, तो जो ये हवाएं टकराने के बाद ऊपर उठ गई हैं तो ये कहीं ना कहीं गिरेंगी। तो ये कहाँ पर गिरती है? 30 से 35 डिग्री। तो ये तीस सौ पैंतीस से 35 डिग्री पर गिरती है उत्तरी गोलार्ध में, और 30 से 35 डिग्री पर ही कहाँ गिरती है? दक्षिणी गोलार्ध में। तो ये आपका हो जाता है 30 से 35 डिग्री, और यहाँ पर भी आपका हो जाता है 30 से 35 डिग्री। तो 30 से 35 डिग्री पर आपका देखो ये हवाएं जब गिरेंगी तो pressure कैसा हो जाएगा? हाई। तो यहाँ पर कैसा रहने वाला? High pressure, high pressure. इसे क्या बोले? High pressure. और इसे हम लोग क्या बोलते हैं? उपोष्ण। इस रेखा को क्या बोलते हैं? उपोष्ण क्षेत्र बोला जाता है बेसिकली। तो ये आपका हो जाएगा उपोष्ण। इंग्लिश में बोलते हैं सब ट्रॉपिकल। क्या बोलते हैं? सब ट्रॉपिकल। देखो इसे क्या बोलेंगे? उपोष्ण उच्च वायुदाब की पेटी, उपोष्ण उच्च वायुदाब की पेटी। और इसे क्या बोलते हैं हम लोग? इसे अस्वच्छ भी बोलते हैं या फिर इसे horse latitude भी बोला जाता है। समझ गए कि नहीं? दोनों चीजें याद रखना क्योंकि वहां पर घोड़े वाली घटना हो गई थी। horse latitude, horse latitude या उपोष्ण उच्च वायुदाब की पेटी। यहाँ पर उच्च वायुदाब होने का क्या कारण है? हवाएं विषुवत रेखा से उठकर गिर जाती हैं, इस वजह से यहाँ वायुदाब कैसा रहता है? उच्च। अब बताना ये आपके दोनों क्या है? ध्रुव। और ध्रुवों पर क्या होता है? बहुत ज्यादा ठंडी होती है, और ठंडी हवाएं क्या होती है? भारी, इसीलिए यहाँ पर वायुदाब कैसा रहेगा? उच्च। यानी इसे बोलेंगे हम लोग क्या? ध्रुवीय उच्च वायुदाब की पेटी। हवाएं हमेशा उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर चलती हैं, तो यानी उच्च वायुदाब से हवाएं निम्न वायुदाब की ओर चलेंगी, उच्च वायुदाब से निम्न वायुदाब की ओर चलेंगी। ये high pressure है तो निम्न वायुदाब के ऊपर जाएंगी, ऊपर जाएंगी। अब ये दोनों हवाएं ऊपर जा रही थी, टकरा जाएंगी, और ये टकराएंगी 60 से 65 डिग्री वाले क्षेत्र के बीच में। कहाँ टकराएंगी?
साठ से पैंसठ डिग्री के बीच में, साठ से पैंसठ, ये आपका साठ से पैंसठ डिग्री के बीच में टकरा जाएंगे तो ये ध्रुवीय है, इसे क्या बोलेंगे, और यहाँ टकराने के बाद ऊपर उठ जाएंगे तो यहाँ pressure कैसा हो जाएगा, lowpressure, यानी निम्न दाब, यहाँ पर हो जाएगा lowpressure, ठीक। इसे हम बोलते हैं, देखो वो ध्रुव है, ध्रुव पर ये है नहीं तो इसे बोलेंगे उपध्रुवीय। क्या बोलेंगे हम लोग, उपध्रुवीय, उपध्रुवीय निम्न वायुदाब की पेटी। तो I think आपको याद हो गया होगा। अब इसको क्या करना, आपको अपनी कॉपी लेना, फटाफट से बना के दो तीन बार देखना है। जितना अच्छे से आप बना पाओगे उतने अच्छे से याद भी होगा, वरना ये सब याद नहीं होता जब तक आप लोग खुद अच्छे से प्रैक्टिस नहीं करने वाले हैं, ठीक। उसके बाद में इधर हम समझ लेते हैं, देखिए पृथ्वी पर कुछ सात वायुमंडलीय दाब की पेटियां पाई जाती है। कौन सात, एक दो तीन चार पाँच छह सात, हो गए सातों। अब देखो सबसे पहले क्या होता है, विषुवत रेखीय निम्न वायुदाब की पेटी। ये क्या होता है, दोनों गोलार्धों में दस डिग्री नॉर्थ दस डिग्री साउथ के बीच में पाई जाती है, याद नहीं करना पड़ेगा आपको। फिर फिर देखो नोट करके क्या लिखा, doldrum, विषुवत रेखा से पांच डिग्री नॉर्थ तथा पांच, पांच डिग्री साउथ का जो शांत क्षेत्र होता है उसे क्या बोलते हैं हम लोग, doldrum. क्या बोलते हैं, doldrum. और यहाँ पर निम्न दाब का कारण क्या होता है, सूर्य की अत्यधिक गर्मी। फिर हम समझते हैं उपोष्ण उच्च दाब की पेटियां दोनों गोलार्धों में तीस से पैंतीस डिग्री के बीच पाई जाती है। यहाँ पर उच्च दाब का बहाना हवाओं का नीचे उतरना, हवाओं का नीचे उतरना उच्च वायुदाब का कारण होता है। फिर अस्वच्छ, इसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, अस्वच्छ यानी horse latitude भी बोलते हैं। फिर उपध्रुवीय निम्न दाब की पेटी क्या होता है, दोनों गोलार्धों में साठ से पैंसठ डिग्री के बीच पाई जाती है। यहाँ पर निम्न दाब बनने का कारण हवाओं का टकराकर ऊपर उठ जाना, और ये आपका जो ध्रुवीय उच्च दाब बनने का कारण क्या होता है, अत्यधिक ठंड। यहाँ पर अत्यधिक क्या होता है, ठंड। तो देखिए इसको अच्छे से आप लोग तैयार कर लीजिए। अब हम लोग इसके बाद पढ़ने वाले हैं प-, पवनों के बारे में, क्या होती है पछुआ पवन, पूर्वा पवन, व्यापारिक पवन, गरजता चालीसा, चीखता साठा, तमाम सारी चीजें एकदम जबरदस्त कॉन्सेप्ट के साथ। देखो अगर आपको ये अच्छे से तैयार है तभी आपको वो चीज भी आएगी, वरना ये, ये अगर आपको अच्छे से तैयार नहीं होगा तो वो चीज़ भी समझ में आएगी नहीं, समझ गए कि नहीं। तो एक बार इसको जबरदस्त तरीके से तैयार कर लीजिएगा I think, और अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा दोस्तों। Thank you everyone.